नमस्कार दोस्तों SBI Securities के साप्ताहिक पॉडकास्ट में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे इस सप्ताह में वो कौन कौन से इवेंट थे जो मार्केट ने डाइजेस्ट किया और अगले सप्ताह के लिए क्या स्थिति बन रही है। तो दोस्तों, जो पिछले सप्ताह में हमने मार्केट में गिरावट देखी थी, मार्केट इस सप्ताह में संभल करके बंद हुआ है और निफ्टी और सेंसेक्स दोनों में ही करीब सवा परसेंट का उछाल हमने देखा है। जहाँ पे निफ्टी की बात है तो निफ्टी 1.2 परसेंट ऊपर जाकर के बाईस हज़ार इकतालीस के लेवल पर क्लोज हुआ है। वहीं पे सेंसेक्स में लगभग उतना ही 1.2 परसेंट का ग्रोथ हमने देखा और ये बहत्तर हज़ार चार सौ छब्बीस के आसपास क्लोज हुआ है। जहाँ पे ब्रॉडर मार्केट की बात है, वहाँ पे मिड कैप और स्मॉल कैप इंडाइसेस में एक मिक्स्ड ट्रेंड देखने को मिला है। मिड कैप इंडाइसेस 0.9 परसेंट ऊपर चढ़ के बंद हुए हैं, जबकि small cap index flat close हुआ है। ग्लोबल क्यूज़ की बात करूँ दोस्तों तो इस सप्ताह में ग्लोबल क्यूज़ लार्जली जो है सपोर्टिव थे। हालाँकि जो यूएस का सीपीआई डेटा जो जनवरी महीने का आया था वो 3.1 परसेंट रिकॉर्ड हुआ है, जो कि अनुमान से थोड़ा ज़्यादा था। तो एक इसका इनिशियल रिएक्शन नेगेटिव था यूएस के बाज़ार के लिए। इसके बावजूद हमने देखा कि यूएस के बाज़ार लगभग ऑल टाइम हाई पे बने हुए हैं। तो पॉजिटिव ग्लोबल क्यूज़ की वजह से भी हमारा मार्केट थोड़ा सा पॉजिटिव जोन में गया और हमने एक इंडेक्स में एक पॉजिटिव क्लोजिंग इस सप्ताह में हमने रजिस्टर की। उसके अलावा दोस्तों, ये जो अर्निंग सीज़न है दिसंबर क्वार्टर का, वो अब लगभग समाप्त हो चुका है। कुछ एक कंपनियाँ हैं जो अपने रिज़ल्ट डिक्लेयर करेंगी अगले सप्ताह में। तो हमने देखा कि इस सप्ताह, इस क्वार्टर का रिज़ल्ट जो है वो काफ़ी बढ़िया रहा है। हमने एक एक हज़ार छः सौ उनचास मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज का एक सैंपल लिया है, जहाँ पे हमने देखा कि उनके प्रॉफिट में ग्रोथ करीब बत्तीस परसेंट का हमने इस क्वार्टर में देखा है। उसके अलावा मैं बैंक्स की बात करूँ तो बैंक्स में भी करीब 15 परसेंट की हमने प्रॉफिट ग्रोथ देखी है। हालाँकि वहाँ पे मार्जिन में कंप्रेशन देखने को मिला, उनकी बोरोइंग कॉस्ट थोड़ी सी बढ़ी है इस क्वार्टर में, बावजूद इसके बैंक बैंकों ने अपने नंबर जो है अच्छे पब्लिश किए हैं। उसके अलावा दोस्तों, अगर मैं बात करूँ जो टॉप गेनर्स और लूजर्स हैं इस सप्ताह में बी एस ई इंडाइसेस पे, तो यहाँ पे बी एस ई मेटल और एफ एम सी जी दो इंडेक्स को अगर मैं छोड़ दूँ तो लगभग सारे ही इंडाइसेस पॉजिटिव जोन में बंद हुए हैं। B S E auto, oil and gas, P S U, bank X, health care, I T, consumer durable, capital goods, realty और पावर, इन सारे ही इंडाइसेस में 0.5 परसेंट से 5 परसेंट की रैली हमने इस सप्ताह में देखी है। जबकि दो गिरने वाले जो बी एस ई के इंडेक्स हैं, मेटल और एफ एम सी जी, यहाँ पे आधा परसेंट से पौना परसेंट का हमने एक डिक्लाइनिंग रजिस्टर किया।
अगर मैं टॉप गेनर्स की बात करूँ दोस्तों निफ्टी में और टॉप लूजर्स की, तो निफ्टी में जो टॉप फाइव गेनर्स हैं वहाँ पे M N M, Wipro, U P L, Bajaj auto और बी पी सी है। इन इनमें साढ़े छः परसेंट, साढ़े ग्यारह परसेंट की रैली हमने इस सप्ताह में देखी है, जबकि जो गिरने वाले टॉप फाइव स्टॉक्स हैं निफ्टी में उन उसमें Hindalco, Grasim, I T C, H U L और सन फार्मा। तो इन सारे पाँचों स्टॉक्स में डेढ़ परसेंट से साढ़े बारह परसेंट का गिरावट हमने इस सप्ताह में देखा है। आइए बात कर लेते हैं दोस्तों कुछ ऐसे मॉनिटरेबल की जो मार्केट क्लोजली ट्रैक करता है। तो डॉलर इंडेक्स इस सप्ताह में स्टेबल रहा है 104 के आसपास। हालाँकि जब सीपीआई डेटा आया यूएस का तो वहाँ पे एक हमने उछाल देखा डॉलर इंडेक्स में, जो कि ग्लोबल मार्केट के लिए अच्छे संकेत नहीं थे। हालाँकि 104 के आसपास ये स्टेबल मेंटेन रहा इस सप्ताह में। क्रूड ऑयल के दाम eighty two eighty three dollars पर बैरल के आसपास बने हुए हैं, तो यहाँ पे कोई ऐसा नेगेटिव हमें देखने को नहीं मिला है। और कुछ मैक्रो डेवलपमेंट की बात करूँ दोस्तों, तो उसमें भारत का जो रिटेल महँगाई दर है वो भी जनवरी महीने का इस सप्ताह में आया और ये करीब 5.1 परसेंट रजिस्टर किया गया है, जो कि दिसंबर महीने से थोड़ा सा कम है। तो ये पॉजिटिव साइन है लॉन्ग टर्म में। उसके अलावा भारत का आईआईपी डेटा जो दिसंबर महीने का डिक्लेयर हुआ, जो कि 3.8 परसेंट रिकॉर्ड हुआ है एज़ कंपेयर टू जनवरी जो नवंबर महीने का था 2.4 परसेंट। तो ये भी एक अच्छा साइन है हमारे लिए। इकोनॉमी में की इकोनॉमी में जो मोमेंटम है वो मेंटेन है। उसके अलावा भारत का जो डब्ल्यू पी आई डेटा है, होलसेल प्राइस इंडेक्स, वो करीब 0.2 परसेंट रजिस्टर किया गया है इस महीने में, यानी जनवरी महीने में, जो कि 0.73 परसेंट था दिसंबर महीने में। तो ये भी एक पॉजिटिव साइन है, यानी इन्फ्लेशन जो है वो नीचे जा रहा है, तो एक अच्छा साइन है मार्केट के लिए और इकोनॉमी के लिए लॉन्ग टर्म में। उसके अलावा जो डोमेस्टिक एयर ट्रैफिक है वो भी इस सप्ताह में डिस्क्लोज़ किया गया है, जहाँ पे डोमेस्टिक एयर ट्रैफिक में करीब 4.7 परसेंट का ग्रोथ जनवरी महीने में देखा हमने। तो यहाँ पे अगर ये इस तरह का ग्रोथ मेंटेन होता है तो इसका मतलब ये है कि जो हमारा एयरलाइन इंडस्ट्री है वो भी अच्छा अच्छा ग्रो कर रहा है। उसके अलावा दोस्तों मैं, मैंने बताया आपको कि यूएस का सीपीआई डेटा जो कि 3.1 परसेंट था, ये अनुमान से थोड़ा ज़्यादा है और आगे चल कर के अगले सप्ताह में जो एफओएमसी की जो मिनट्स होगी उस पर उस पर बाज़ार का काफ़ी फोकस जो है वो रहने वाला है। आइए अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि वो कौन-कौन से ऐसे स्टॉक हैं जो इस सप्ताह में फोकस में थे। तो अब बात कर लेते हैं कुछ कंपनियां जिन्होंने रिजल्ट डिक्लेयर किए हैं अपने थर्ड क्वार्टर के। तो पहला है गुजरात पिपावाव पोर्ट्स, जहाँ पे कंपनी के रेवेन्यू में करीब आठ परसेंट का उछाल देखा हमने और प्रॉफिट में तेईस परसेंट का उछाल देखा है। तो ये नंबर काफ़ी बढ़िया हैं। उनके कंटेनर वॉल्यूम में भी करीब छः परसेंट का वाई ऑन वाई हमने ग्रोथ देखा है। तो ये नंबर अच्छे हैं कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से लॉन्ग टर्म में। कोल इंडिया ने अपने थर्ड क्वार्टर के नंबर डिक्लेयर किए, यहाँ पे उनके रेवेन्यू में ग्रोथ करीब तीन परसेंट का है, जबकि प्रॉफिट में उछाल करीब अठारह परसेंट का है। एबिटा मार्जिन में भी करीब एक सौ इक्यावन बेसिस पॉइंट का इंप्रूवमेंट है, जो कि अच्छा, ये जो कि पॉजिटिव साइन है कोल इंडिया के लिए। Steel authority of India SAIL ने भी अपने तीसरे तिमाही के रिजल्ट डिक्लेयर किए, जहाँ पे उनके रेवेन्यू में ग्रोथ करीब सात परसेंट का है, जबकि प्रॉफिट में ग्रोथ करीब बाईस परसेंट का है। मार्जिन में भी हमने इंप्रूवमेंट देखा है करीब अस्सी बेसिस पॉइंट के आसपास का, तो भी एक एक पॉजिटिव नंबर है सेल के लिए। नालको ने अपने थर्ड क्वार्टर के नंबर डिक्लेयर किए, जहाँ पे उनमें, जहाँ पे उनके रेवेन्यू में ग्रोथ हालांकि केवल डेढ़ परसेंट का ही है, लेकिन प्रॉफिट उनका करीब चौरासी परसेंट बढ़ा है और मार्जिन में इम्प्रूवमेंट जो है वो करीब 900 बेसिस पॉइंट के आसपास का है। तो ये अच्छा साइन है नालको के लिए। मुझे लगता है लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म में कंपनी अच्छा परफॉर्म करेगी। फिर गार्डन रीच शिप बिल्डर जो कि एक डिफेंस कंपनी है दोस्तों, यहाँ पे कंपनी के नंबर बेहतरीन थे इस क्वार्टर के। करीब बत्तीस परसेंट का उछाल है रेवेन्यू में और अड़तीस परसेंट का उछाल है प्रॉफिट में। मार्जिन में भी करीब 140 बेसिस पॉइंट का इंप्रूवमेंट है, तो ये लॉन्ग टर्म में पॉजिटिव है गार्डन रीच शिप बिल्डर्स के लिए। उसके अलावा एनबीसीसी ने अपने तीसरे तिमाही के रिजल्ट डिक्लेयर किए हैं, जहां पे उनके रेवेन्यू में ग्रोथ करीब तेरह परसेंट का है, हालांकि प्रॉफिट ग्रोथ करीब उनसठ परसेंट का है। मार्जिन में भी एक्सपांशन है, तो I think हमें लगता है कि एनबीसीसी जो है आगे अच्छा परफॉर्म कर सकता है। हालांकि जब नंबर कंपनी के डिक्लेयर हुए तो मार्केट इनको रिवॉर्ड भी किया है। फिर सुला विनियर्ड है, इसके नंबर भी थर्ड क्वार्टर के आए हैं। यहाँ पे रेवेन्यू में ग्रोथ करीब चार परसेंट का है, जबकि प्रॉफिट में ग्रोथ करीब नाइन पॉइंट फोर परसेंट का है। लॉन्ग टर्म में ये एक टॉपिक है हमारे साइड से, तो ये हमें लगता है कि सुला विनियर्ड जो है लॉन्ग टर्म में अच्छा परफॉर्म करेगा। नैटको फार्मा ने अपने थर्ड क्वार्टर के नंबर डिक्लेयर किए हैं, जहां पे रेवेन्यू में ग्रोथ करीब चौवन परसेंट के आसपास का है, जबकि उनकी प्रॉफिट में ग्रोथ करीब टू पॉइंट जबकि उनकी प्रॉफिट में ग्रोथ करीब two hundred and forty one percent का है और मार्जिन भी काफ़ी अच्छा इम्प्रूव हुआ है, करीब तेरह सौ बेसिस पॉइंट के आसपास का इम्प्रूवमेंट है मार्जिन में। तो ये बहुत ही बेहतरीन नंबर हैं नैटको फार्मा के और उम्मीद है कि कंपनी आगे अच्छा परफॉर्म करेगी। आइए बात कर लेते हैं कुछ और कंपनियां जो अपने न्यूज़ के लिए इस सप्ताह में फोकस में रहीं। तो पहला भारत इलेक्ट्रॉनिक है, जहां पे कंपनी को करीब दो हज़ार एक सौ सड़सठ करोड़ रुपए का ऑर्डर मिला है इंडियन नेवी से और उनके पास अच्छा खासा ऑर्डर है, ऑर्डर बुक है दोस्तों, जो कि उनके सेल्स का करीब फोर टू फाइव टाइम्स के आसपास है। तो ये दिखाता है कि रेवेन्यू विजिबिलिटी इस कंपनी के लिए काफ़ी अच्छी है लॉन्ग टर्म में।
आरवीएनएल जो है एक आरवीएनएल को एक ऑर्डर मिला है 106 करोड़ रुपए का, तो ये भी पॉजिटिव है कंपनी के लॉन्ग टर्म में। फिर जेएसडब्ल्यू एनर्जी <clears throat> को जो है एक लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस मिला है 500 मेगावाट विंड कैपेसिटी के लिए सोलर एनर्जी कॉरपोरेशन से, तो ये भी लॉन्ग टर्म में उनके लिए पॉजिटिव है। उसके अलावा रेल टेल कॉरपोरेशन को करीब 140 करोड़ रुपए का ऑर्डर मिला प्रसार भारती से। फिर केपीआई ग्रीन एनर्जी जो कि हमारा कवरेज कंपनी है, कंपनी को करीब डेढ़ मेगावाट का एक सोलर पावर का प्रोजेक्ट मिला है। तो ये कंपनियां इस सप्ताह में फोकस में थी। आइए बात कर लेते हैं दोस्तों कि वो कौन-कौन से स्टॉक हैं जो हमने इस सप्ताह में रिकमेंड किए हमारे इन्वेस्टर्स के लिए। तो हमने इस सप्ताह में पाँच स्टॉक पे रिकमेंडेशन दिया हुआ है, जिसमें से चार stock pick of the day में है और एक stock pick of the week में है। तो बात कर लेते हैं वो चारों कंपनियां। तो पहला है जोमेटो, जो हमने एक सौ पचपन, एक सौ छप्पन पर रिकमेंड किया है, टारगेट एक सौ बहत्तर रुपये का है। आप सब जानते हैं जो दोस्तों कि ये एक online food delivery platform company है। कंपनी के चार ब्रॉड सेगमेंट्स हैं, food delivery, B to B, quick commerce और अदर सेगमेंट हैं। और कंपनी का एक स्ट्रांग ब्रांड नेम है दोस्तों। और कंपनी ने अपने रिसेंटली कंक्लूडेड रिजल्ट में ये कहा है कि आगे चल कर के उनका जो रेवेन्यू ग्रोथ है करीब चालीस परसेंट के आसपास का रहेगा। कंपनी ने परफॉर्मेंस बेहतरीन दिए हैं, लॉस से प्रॉफिट में कंपनी आई है, तो हमें लगता है कंपनी आगे चल करके अच्छा परफॉर्म करेगी। फिर बात करते हैं बिरला कॉरपोरेशन की दोस्तों, तो यहाँ पे हमने एक हज़ार सात सौ अठारह पे रिकमेंड किया है, टारगेट है एक हज़ार एक हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये का। तो बिरला कॉरपोरेशन जो कि फ्लैगशिप कंपनी है एम पी बिरला की जो है, और ये कंपनी सीमेंट बिजनेस में मेनली ऑपरेट करती है, जहाँ पे 95 परसेंट बिजनेस जो है उनका वो सीमेंट से आता है, बाकी जूट से आता है। तो कंपनी का जो मुकुट बन यूनिट है वहाँ पे कैपेसिटी करीब 3.9 मिलियन मैट्रिक टन की है। ये काफ़ी एडवांस सीमेंट फैक्ट्री है इंडिया की, और आगे चल कर के एक्सपोर्ट और यहाँ पे वॉल्यूम जो है ग्रोथ देखने को मिल सकता है। उसी प्लांट पे कंपनी के पास 40 मेगावाट और 11 मेगावाट का कैप्टिव पावर प्लांट भी है, जो कि आगे चल कर के ये पावर यूज़ करेंगे अपने प्लांट के लिए। उसके अलावा उसी यूनिट के लिए कंपनी उम्मीद कर रही है कि उनको कुछ इंसेंटिव भी मिलेगा स्टेट गवर्नमेंट से, तो ये भी एक पॉजिटिव साइन है। और इस क्वार्टर के अर्निंग की बात करूं दोस्तों, तो उनके रेवेन्यू में ग्रोथ करीब पन, करीब पंद्रह परसेंट का है, जबकि प्रॉफिट उनका तीन गुना बढ़ा है इस क्वार्टर में, और मार्जिन में भी हमने एक्सपांशन देखा है। और ओवरऑल वैल्यूएशन भी काफ़ी अट्रैक्टिव है, करीब टेन टाइम्स ईवी एबिटा के आसपास ये ट्रेड हो रहा है। तो हमें लगता है कि लॉन्ग टर्म ये पॉजिटिव है कंपनी के लिए, कंपनी अच्छा परफॉर्म कर सकती है।
फिर हमने हीरो मोटर पे भी कॉल दिया है, चार हज़ार आठ सौ पचास का हमारा रिकमेंडेड प्राइस है और पाँच हज़ार छः सौ का टारगेट प्राइस है। तो हीरो मोटर को बताने की ज़रूरत नहीं दोस्तों, आप सब जानते हैं कि एक लीडिंग टू व्हीलर ओ है, जो कि अलग अलग ब्रांड्स के प्रोडक्ट बनाती है, जैसे स्प्लेंडर, पैशन, ग्लैमर, ये सब कंपनी, ये ये सब प्रोडक्ट जो है कंपनी बनाती है। इसके पास आठ मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं, इसमें छः तो भारत में ही हैं, एक कोलंबिया और एक बांग्लादेश में है। जो ट्रिगर है, हमें लगता है कि जो कंपनी को मतलब हेल्प करेगा आगे चल करके, वो है कि रूरल डिमांड जो है वो रिकवरी पे जा रहा है। तो आप सब जानते हैं कि रूरल डिमांड जो है एक बड़ा रोल प्ले करता है किसी भी ऑटो कंपनी के लिए, खासकर टू व्हीलर्स के लिए। <clears throat> उसके अलावा कंपनी अपना जो इलेक्ट्रिक व्हीकल पोर्टफोलियो है वो भी एक्सपांड कर रही है। विदा उनका जो इलेक्ट्रिक व्हीकल प्रोडक्ट है, यहाँ पे कंपनी उसके प्रोडक्शन को रैंप अप कर रही है, बढ़ा रही है, तो आगे चल कर के इसका बेनिफिट कंपनी को मिलेगा। ओवरऑल वैल्यूएशन अट्रैक्टिव है, करीब साढ़े पच्चीस और तेईस के आसपास का पी रेशियो है, छब्बीस के अर्निंग पे देखें हम तो तो पच्चीस पे लगभग साढ़े पच्चीस के पी पे चल रहा है और छब्बीस का अर्निंग देखेंगे तो करीब तेईस के आसपास है। तो ओवरऑल ये कंपनी अपने पीयर के कंपैरिजन में जो है डिस्काउंट पे है, तो मुझे लगता है कंपनी अच्छा परफॉर्म करेगी आगे चल करके। फिर नुवामा वेल्थ पे भी हमने कॉल दिया है दोस्तों, तो ये तीन हज़ार आठ सौ सड़सठ पे हमने रिकमेंड किया है और चार हज़ार दो सौ चौवन रुपये का टारगेट प्राइस है। आप सब जानते हैं कि ये कंपनी वेल्थ मैनेजमेंट में है, जहाँ पे एसेट मैनेजमेंट और कैपिटल मार्केट में जनरली ये कंपनी ऑपरेट करती है। इस क्वार्टर में काफ़ी अच्छे नंबर कंपनी पब्लिश किए हैं, जहाँ पर उनके रेवेन्यू में ग्रोथ करीब अड़तीस परसेंट का है और जबकि प्रॉफिट में भी ग्रोथ काफ़ी कुछ देखने को मिला है इस क्वार्टर में हम लोगों को। तो हमें लगता है ये कंपनी जो है आगे चल कर के अच्छा करेगी। कंपनी ने अपने कस्टमर बेस में काफ़ी एक्सपांशन किया है। कंपनी ने इस क्वार्टर में लगभग चालीस हज़ार नए कस्टमर्स जो है वो ऐड किए हैं और ये ये कस्टमर का जो पूरा ओवरऑल लेवल है करीब साढ़े ग्यारह लाख के आसपास का है। उसके अलावा जो उनका असेट अंडर मैनेजमेंट है उसमें भी करीब अट्ठाईस परसेंट का ग्रोथ हमने देखा है और ये करीब 1.6 लाख करोड़ के आसपास है। और जिस तरह से दोस्तों स्टॉक मार्केट सपोर्टिव रहा है ब्रोकिंग इंडस्ट्रीज़ के, तो हमें लगता है कि कंपनी आगे चल करके अच्छा परफॉर्म करेगी। तो ये था नुवामा। उसके अलावा हमने पिक ऑफ द वीक में हमने एक स्टॉक पर रिकमेंडेशन दिया है, वो है लुपिन लिमिटेड। एक हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे का रिकमेंडेड प्राइस था और एक हज़ार आठ सौ अड़तीस का हमारा जो है टारगेट है। तो आप सब जानते हैं कि लुपिन एक ट्रांसनेशनल कंपनी है जो कि फार्मास्यूटिकल और एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स में ऑपरेट करती है। तो ये एक जेनरिक कंपनी है दोस्तों, जो कि लगभग सौ अलग अलग मार्केट अक्रॉस द वर्ल्ड हैं जहाँ पे कंपनी ऑपरेट करती है, चाहे वो इंडिया हो, यूएस हो, साउथ अफ्रीका हो, एशिया पैसिफिक हो, लैटिन अमेरिका हो, यूरोप हो, मिडल ईस्ट हो। तो ये सौ अलग अलग मार्केट में कंपनी जो है वो ऑपरेट करती है। इस क्वार्टर की बात करूँ दोस्तों तो नंबर काफ़ी बढ़िया थे। लगभग सारे ही मार्केट में ग्रोथ जो है कंपनी ने रजिस्टर किया है। उसके अलावा दोस्तों ये कंपनी एक थर्ड लार्जेस्ट कंपनी है यूएस के अंदर बाय प्रिस्क्रिप्शन में। उसके अलावा ऑस्ट्रेलिया में चौथी नंबर की कंपनी है, साउथ अफ्रीका में सातवीं नंबर की कंपनी है। तो ओवरऑल जो इनका प्रेजेंस है वो काफ़ी स्ट्रांग है इन सब कंट्रीज़ के अंदर। उसके अलावा अगर मैं प्रोडक्ट पाइपलाइन की बात करूँ दोस्तों तो लगभग इसी क्वार्टर में कंपनी ने करीब, कंपनी को लगभग उनतीस ए एन डी ए का अप्रूवल मिला हुआ है। तो प्रोडक्ट पाइपलाइन काफ़ी अच्छा है कंपनी का। इस क्वार्टर के नंबर काफ़ी बेहतरीन थे। रेवेन्यू में ग्रोथ करीब बीस परसेंट का था, प्रॉफिट उनका तीन गुना बढ़ा है। तो ओवरऑल नंबर जो है ये काफ़ी सपोर्टिव है स्टॉक के लिए मीडियम टू लॉन्ग टर्म में। और वैल्यूएशन की बात करूँ दोस्तों तो 2025 के अर्निंग पे करीब इकतीस टाइम्स के आसपास ये ट्रेड हो रहा है। तो हमें लगता है ये कंपनी आगे अच्छा परफॉर्म करेगी। आ, ये थे तो ये थे हमारे कुछ स्टॉक जो हमने इस सप्ताह में रेकमेंड किए हैं। दोस्तों आइए बात कर लेते हैं कि अगले सप्ताह के लिए वो कौन कौन से इवेंट हैं जो मार्केट फोकस में करेगा। तो दोस्तों रिजल्ट सीजन लगभग ख़त्म हो चुका है। कुछ एक कंपनियां अपने रिजल्ट डिक्लेयर करेंगी, जैसे सी आई ऑटोमोटिव है, ए बी बी है, रिन इंडस्ट्री है, सनोफी इंडिया, ये कुछ कंपनियां ही बची हैं जो अपने थर्ड क्वार्टर के रिजल्ट अगले सप्ताह में डिक्लेयर करेंगी। तो हमें लगता है कि ग्लोबल क्यूज़ एक बड़ा फैक्टर होगा जो कि मार्केट क्लोजली ट्रैक करेगा। उसके अलावा जो अभी रिसेंटली यूएस का जो एफ I M C का जो मीटिंग हुआ है उसके मिनट्स और आरबीआई का रिसेंटली जो जो एम पी सी मीटिंग हुई है उसका भी मिनट्स आएगा। तो वहाँ पे सेंट्रल बैंक का क्या व्यू है इंटरेस्ट रेट इंटरेस्ट रेट और इकोनॉमिक लेकर के, इससे बाज़ार का नज़र जो है या बाज़ार का फोकस जो है वो रहने वाला है। दोस्तों उसके अलावा हमने हमारे रिपोर्ट में काफ़ी कुछ और डेटा भी कवर किए, जैसे कॉर्पोरेट एक्शन का डेटा है, यानी वो कंपनीज जो आगे चल कर के डिविडेंड बोनस देने वाली हैं या जहाँ पे स्टॉक स्प्लिट होने वाला है, ये सारा डेटा हमने अपने रिपोर्ट में कैप्चर किया जो हमारे वेबसाइट पे ऑलरेडी अवेलेबल है। हम आपसे अनुरोध करते हैं कि हमारे वेबसाइट पर जाकर के वो रिपोर्ट डाउनलोड करके आप वहाँ जाकर पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा इस सप्ताह का साप्ताहिक पॉडकास्ट। हमें सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और अगले सप्ताह की ढेर सारी शुभकामनाएं। Thank you.
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.